अलो फ्रेंट्स अगर यह स्लेवस में है किसी के भी स्लेवस में सब्सक्राइब अगर यह टॉपिक है तो इस पे एक कोडिशन जरूर आता हो भी रेडियस आप कनवर्चंस पे तो पहले सबसे देखते हैं पावर सीरीज है क्या कोई भी सीरीज जो पावर के फॉर्म में इसको कहा से कहा स्बस्ट जीरो से लेके एक ऐसी सीरीज जो इस पावर के फॉर्म में हूं पावर वह जिट के, complex form में हो, complex में power series होगा, real में हो तो देखें अगर a n की value 0 put करेंगे a 0, z पे power 0, यानी z पे power 0 नहीं हो, पहला term, दूसरा, plus, यहां 1 put करेंगे, 1, z पे power 1, इस तदिकी series पढ़ता है, a series that can be written in the form of power, that is power series, अगर हम कहें कि power series about the z equal to z 0 के में लिखें, तो देखें, यहां कुछ नहीं है, a 0, a 1, z minus, जहां z था है, z minus z 0 करना आपको, तो यह कहेगा power series किस form में, z minus z 0 के power, ऐसे ही summation जैसे हैं, z minus z 0 के power, तो इस series, तो आपने देखा, power series के form में कैसे लेखा, power series, power jet के power के form में लेखा, that is power series, अब देखिए, इसका radius of convergence का मतलब क्या है, radius of convergence का मतलब है, एक ऐसा circle draw करें, इस series के लिए, जिसके अंदर, वो converge करें, मतलब finite और unique value दे, और उसके बाहर क्या हो जाए, तो यह कहलाएगा, radius of convergence, मतलब किसी भी power series का radius of convergence का मतलब एक ऐसी radius ड्रॉआ कर देए, जिसके अंदर वो converge हो, जिसके बाहर diverge हो जाए, तो यसी को बोलते है, radius of convergence, तो circle mod z is equal to r, containing all the values of z, for which the power series converge is called, circle or radius of convergence, तो इसका r बोलेंगे, radius of convergence, कब अगर यह z के अंदर, sorry, r के अंदर, सारे point पे वो क्या करें, converge करें, उसको radius of convergence हो, तो r की value कैसे निकाल जाती, इस an की help से, an क्या है, complex constant होते हैं, जैसे मैंने यहां बता है, a0, a1, a2, सब क्या है, complex constant, तो यह value आप निकाल सकते हैं, दो तरीके से, r is equal to limit 10 times to infinite, a mod an by an plus 1, और दूसरा तरीका है, r is equal to limit 10 times to infinite, mod an power minus 1 by an, इस तरीके से आप radius of convergence, किसी भी power series का, निकाल सकते हैं, right, तो यह power series का, यह जो problem है, radius of convergence पर, इस पर एक problem जरूर आता है, इसे आप अगर सही तरीके से revise कर लिए, तो एक problem वका बड़े आराम से radius of convergence का solve हो जाएगा, friends, अगर यह मेरे वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो इसे share like और subscribe, जरूर करें, अगले वीडियो लेक्चर में, फिर हूँ, टेलर सीरीज और लारेंट, थियूरम के बारे में, या टेलर और लारेंट सीरीज के बारे में, डिसकस करेंगे in complex, थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो,